अस्सलाम वालेकुम respected teachers, EaST module 4 launch कर दिया गया है और आज हम easte module 4 unit 1 को सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका solution कैसे होगा। तो चलते हैं और देखते हैं unit 1 को और स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट ट्रेनिंग पर हम क्लिक करेंगे, उसके बाद नीचे आएंगे, module 4 राइटिंग स्किल्स को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले इसका जो है ना ओवरव्यू आएगा और ओवरव्यू के बाद इसकी जो सबसे पहले एक्टिविटी होती है रिफ्लेक्शन की, वो आएगी। रिफ्लेक्शन में स्टेटमेंट होगी, आपने उसको एग्री और डिसएग्री करना होता है, तो आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं, सभी को आप एग्री भी कर सकते हैं और डिसएग्री भी कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट एक्टिविटी करेंगे, वो अपनी आप मर्जी से कर सकते हैं। तो उसके बाद सेल्फ असेसमेंट चेकलिस्ट आएगी। इसका जो है ना 1 जो है ना वो लोएस्ट होता है और 5 जो है वो हाईएस्ट होता है। तो आपने अपनी मर्ज़ी से ये 5 होंगे उनको ग्रेडिंग कर देना है, 4 या 5 किसी एक को दे देना है आपने। उसके बाद ये एक्टिविटी आएगी हमारी, तो क्वेश्चन नंबर 1 जो है ना उसका हम लगा देंगे मदर। तो क्वेश्चन नंबर 2 है जी what is the purpose of the SMS, उसका अपोलोजाइज कर देंगे सिलेक्ट। क्वेश्चन नंबर 3 है जी who is the audience of the short story, तो इसका the child's teachers और पेरेंट्स लगा देंगे, ये हमारा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 4 है जी, इसका हम लगा देंगे। क्वेश्चन नंबर 5 है, इसका भी हम लगा देंगे। और क्वेश्चन नंबर 6 है जी, इसका गिव इन्फॉर्मेशन लगा देंगे। क्वेश्चन नंबर 7 है जी, इसका अ फ्रेंड लगा देंगे। और इसी तरह नीचे हमारा लास्ट क्वेश्चन आएगा क्वेश्चन नंबर 8, इसका लगाए जाएंगे इनवाइट टू अ पार्टी। इसी तरह ये पहली एक्टिविटी के 8 क्वेश्चन होंगे और 8 आपने इसी तरह देखकर लगा देने हैं, आपकी 100% ये पहली एक्टिविटी सॉल्व हो जाएगी। तो अब देखते हैं और नेक्स्ट एक्टिविटी को चलते हैं कि देखते हैं दूसरी कौन सी है। इसके 4 क्वेश्चन होंगे, ये 4 आउट ऑफ 4 100% हुई है मेरी एक्टिविटी, इसको देखें और सॉल्व करें। इसी तरह what is the aim of the activity 1, तो इसका लगाएंगे communicate a message and practice language, ये लगा देंगे। क्वेश्चन नंबर 2 है what is the aim of the activity 2, इसका प्रैक्टिस लैंग्वेज लगा देंगे। क्वेश्चन नंबर 3 भी इसी तरह communicate a message and practice language कर देंगे। और क्वेश्चन नंबर 4 भी आप देकर लगा दीजिएगा। इसी तरह ये भी जो एक्टिविटी है दूसरी, ये भी आपकी 100% हो जाएगी। अभी बैक करेंगे और देखते हैं कि हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी कौन सी आएगी। नेक्स्ट एक्टिविटी करते हैं। मैं इस तरह जल्दी कर रहा हूं ताकि आपका जो है ना टाइम भी बच जाए और आप सारी एक्टिविटीज़ खुद से हल भी कर सकें। तो ये है जी लर्निंग how to right, इसके 4 क्वेश्चन होंगे।
इस एक्टिविटी के। मैंने ये चारों के चारों 100% किए हैं, 4 आउट ऑफ 4। आपने देख कर इसी तरह लगाने हैं। क्वेश्चन नंबर 1 का हम फॉल्स क्लिक कर सेलेक्ट कर देंगे और क्वेश्चन नंबर 2 का जो है ना हम ट्रू सेलेक्ट कर देंगे। इसी तरह नीचे जाएंगे और क्वेश्चन नंबर 3 को देखेंगे कि वो क्या है। ये ट्रू हो गया हमारा। Question number 3, it's a normal for children to invent spelling when they start to write, इसको ट्रू कर देंगे। क्वेश्चन नंबर 4 है चिल्ड्रन, उसको भी आप देखकर लगा दीजिएगा। तो बैक करेंगे और फिर अपनी नेक्स्ट एक्टिविटी को देखें। ये बैक किया और नेक्स्ट एक्टिविटी मैं जल्दी से कर रहा हूँ, आप एहतियात से कीजिएगा, पॉज करके अपना जवाब देखिएगा, जल्दी मत कीजिएगा। तो ठीक है, ये एक्टिविटी देखते हैं, अप्लाइंग टू your context. ये जो है ना इन सब को आपने टिक कर देना है, ठीक है ना, इन सब को आपने टिक कर देना है और सबमिट कर देना है। ये हो गया हमारा। बैक जाएंगे और नेक्स्ट एक्टिविटी देखते हैं। नेक्स्ट एक्टिविटी हमारी है जी getting learner ready to write. ये 6 क्वेश्चन होंगे, इसके जवाब देखते हैं। ये 6 आउट ऑफ 6 100% मैंने एक्टिविटी की है, इसके जवाब आप देख लें। The learner started writing straight away, इसका फॉल्स आएगा। क्वेश्चन नंबर 2 है जी the teacher gave an example how to make a mind map, इसका ट्रू आएगा। अभी क्वेश्चन नंबर 3 है the mind map requires a lot of lesson planning time, इसका फॉल्स आएगा। ये पॉज करके आप तसल्ली से कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 4 का ट्रू आएगा। क्वेश्चन नंबर 5 का children were able to write independently, ये ट्रू आएगा बिल्कुल। और लास्ट वाला है the teacher graded the writing, ये फॉल्स आएगा। तो ये भी हमारे 6 के 6 ठीक हुए हैं, 100% हुई है हमारी ये एक्टिविटी। तो ये आप इसी तरह देख कर कीजिएगा। बैक गए हम, नेक्स्ट एक्टिविटी देखते हैं कि वो कौन सी है। ये हमारे 5 क्वेश्चन हैं, तो ड्रॉप डाउन मेन्यू में से आपने सेलेक्ट करने हैं। ये 5 आउट ऑफ 5 100% मैंने एक्टिविटी की है। आप भी देखिए कि ये पांचों के आंसर क्या हो सकते हैं। ग्रेड 1 का राइटिंग रेडीनेस, ग्रेड 2 का writing readiness and spelling, grade 3 का राइटिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग, 4 का राइटिंग फॉर मीनिंग और 5th का राइटिंग वेरियस टेक्स्ट टाइप्स। ये आपने ड्रॉप डाउन मेन्यू से सेलेक्ट करके लगा देने हैं। तो फिर नेक्स्ट एक्टिविटी करते हैं और उसको देखते हैं कि वो कौन सी है। तो ये भी 5 out of 5 student learning outcomes हैं, SLOs हैं।
तो इसके 5 आउट ऑफ 5 ये भी मैंने एक्टिविटी 100% की है। चलें आपको दिखाते हैं कि कौन कौन से इसके आंसर हैं। ये भी ग्रेड 1 to 5 है, आपने ड्रॉप डाउन मेन्यू में से सिलेक्ट करना है और सभी के जो है ना आपने A B C D E लगा देना है। ग्रेड 1 का A, 2 का B, C का 3, D का, इसी तरह आप करते जाना है। और अभी नेक्स्ट चलते हैं, मैं जल्दी जल्दी से जा रहा हूँ। चेकिंग your understanding, ये देखते हैं आगे नेक्स्ट ये एक्टिविटी होगी, इसके भी 5 क्वेश्चन हैं। तो आपने ये did you understand, did you learn, देखते हैं ये एक्टिविटी भी मेरी 100% हुई है, 5 आउट ऑफ 5 100%। आपने पॉज करके तसल्ली से जवाब को क्लिक करना है, जल्दी नहीं करनी है। तो ये पहले क्वेश्चन का आएगा मेमोरीज वाला। क्वेश्चन नंबर 2 है the tone of Khadija writing is typically formal, इसका फिक्शन और ट्रांसैक्शनल आएगा, ये दोनों लगा देने हैं आपने। क्वेश्चन नंबर 3 का है क्रिएटिव राइटिंग गिव्स, ये भी आपने लगा देना है लैंग्वेज, और लास्ट वाले का लिंग्विस्टिक लगा देना है। इस तरह हम इसको सबमिट कर देंगे। बैक गए और नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं। इसके 4 क्वेश्चन हैं इस एक्टिविटी के, teaching creative and transactional writing. ये 4 आउट ऑफ 4, ये एक्टिविटी भी मेरी 100% ही। इसको आप देख लें, पहले का ट्रू आएगा। क्वेश्चन नंबर 2 का जो है ना the teacher assigned a topic to have student start writing right away, इसका फॉल्स आएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है student seemed bored while brainstorming ideas for writing, इसका फॉल्स आएगा, ये आप देख लें। और क्वेश्चन नंबर 4 है जी student proofread and finalize their work after the first draft, इसका ट्रू आएगा। ये भी 100% है मेरी एक्टिविटी, इसको आपने इसी तरह सेम करना है। अब नेक्स्ट एक्टिविटी देखते हैं कि वो कौन सी है। ये PDF से है, इसको आपने ओपन करना है, व्यू करना है ताकि आपकी परसेंटेज में जो है ना वो ऐड हो जाए। आखिर में है जी सेल्फ असेसमेंट चेकलिस्ट। ये जिस तरह स्टार्ट में हमने किया था, ग्रेडिंग दी थी 1 to 5, आपने इसको जो है ना वो ग्रेडिंग दे देनी है, किसी को 4 किसी को 5 दे देना है। तो ये नेक्स्ट आ गया हमारा। उसके बाद यूनिट 1 का क्विज़ है जी, बहुत अहम है, इसकी एक ही अटैम्प्ट होती है, आपने ध्यान से करना होता है। तो देखते हैं कि हमारा यूनिट 1 का क्विज़, ये 4 आउट ऑफ 4 क्वेश्चन है और इसके चारों के जवाब देखते हैं कि कौन कौन से हैं। तो ये भी मेरे 4 आउट ऑफ 4 100% हुआ है मेरा क्विज़। तो पहला है जी writing and speaking are both ways to communicate, ये ट्रू है जी बिल्कुल। तो which of the following is not, तो ये राइटिंग सेंटेंस वाला जो है ना ये इसकी एग्जांपल नहीं है।
तो क्वेश्चन नंबर 3 है जी, in the national curriculum there are 2 benchmarks, नहीं जी, there is only 1 benchmark, ये फॉल्स है। और क्वेश्चन नंबर 4 है जी, effective communication through writing builds stronger relationship, इसका ट्रांसैक्शनल आएगा, ये लगा देना है। ये मेरे चारों ठीक हो गए हैं, 100% हुई एक्टिविटी। इंशाल्लाह आप भी इसी तरह अटैम्प्ट कीजिएगा, आपका यूनिट 100% हो जाएगा कंप्लीट। और फिर आप फर्दर नेक्स्ट यूनिट का इंतज़ार कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, विज़िट करें। Thank you so much.